आप में से काफ़ी जनों का एक क्वेश्चन बहुत आता है मुझे, क्या हम Aluminium के बर्तन dishwasher में वॉश कर सकते हैं? क्या Aluminium के बर्तन dishwasher में अच्छे से क्लीन होते हैं? तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है जिन लोगों का ये क्वेश्चन रहता है। तो आज हम Aluminium के ही बर्तन डालेंगे इसमें dishwasher में, और बड़े से बड़े बर्तन डालेंगे। और आप देख रहे होंगे कि ये जो बर्तन है, देखिए मेरे ये कल रात के बर्तन हैं, इन पे जो खाना है अच्छी तरह से जम चुका है। तो अभी हम ये वाले बर्तन आज dishwasher में डालेंगे और देखते हैं कि ये बर्तन अच्छे से क्लीन होते हैं या नहीं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जितने जो बड़े-बड़े बर्तन आप देख रहे हैं ना, कल हमारे घर पर छोटी सी एक पार्टी थी, उसकी वजह से मेरे ये बर्तन इकट्ठे हो गए हैं।
हाय गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, welcome back to my channel.
तो चलिए जी, हम आगे हैं हमारे dishwasher की तरफ। ये है मेरा I F B का dishwasher. तो चलिए ये नीचे का ड्रॉर हम खोलते हैं, उसमें डालेंगे ये मेरा बड़ा सा पतीला। ये पतीला मैं आपको बता दूं कि 15 से 16 लीटर का पतीला है ये मेरा। और इसमें देखिए मैंने ये डाल दिया है और उसके बाद में ये जो साइड पे जगह बची थी उसमें मैंने दूसरा बर्तन डाल दिया है। और ये कढ़ाई देखिए जी, कढ़ाई भी हमारी अच्छी बड़ी कढ़ाई है ये, और खाना इसके ऊपर अच्छी तरह से जम चुका है। और अभी हम देखेंगे इसमें वॉश होता है या नहीं। तो बाकी की जो छोटी-छोटी जगह बची थी मैंने दूसरे बर्तन अरेंज कर दिए हैं इसमें। तो चलिए जी, अभी सेकंड ड्रॉर खोलते हैं और उसमें डालेंगे दूसरा पतीला। और ये पतीला भी हमारा कोई छोटा नहीं है, 7 से 8 लीटर का पतीला है। तो देखिए ये जो ड्रॉर है बंद नहीं हो रहा, ऊपर अटक रहा है ये पतीला। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि हमारे पास कोई कटलरी, अ, मतलब ये नहीं है अभी वॉश करने वाली, तो मैं ये जो कटलरी बास्केट है इसको निकाल दूँगी। बहुत ही ईजी है इसको निकालना। साइड पे देखिए आप ये क्लिप्स बने हुए हैं, बस उसको ओपन करना है और इसको, अ, ये बास्केट है जो इसको बाहर की तरफ खींचते हुए, अ, निकाल लेंगे हम। तो देखिए मैंने बास्केट निकाल दी है। अभी हम इसके अंदर पतीला डालेंगे। तो बहुत ही, अ, ईज़िली ये पतीला देखिए सेट हो गया है, इसके अंदर बिल्कुल भी ऊपर नहीं अटक रहा। तो ये जो बास्केट है ना, ये सेकंड वाली हमारा जो ड्रॉर है ये एडजस्टेबल होता है, इसको हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि ऊपर नीचे की बास्केट में भी हमारे, अ, बड़े बर्तन, अ, ये पड़े हुए हैं। अगर मैं नीचे इसको, अ, कर दूंगी थोड़ा सा तो ये नीचे के बर्तनों में जो, जो इसका फ़ैन होता है वो अटकेगा, तो इसलिए मैंने इसकी सेटिंग जैसे थी वैसे ही रहने दी है। और साइड की जो जगह बची है देखिए मैंने उसमें कटोरियाँ वगैरह डाल दी है। तो अब भी हम डाल देंगे जी इसमें Detergent. Detergent मेरा ये, अ, यही मैं यूज़ करती हूँ, अ, पाउडर यूज़ करती हूँ, कोई टैबलेट वगैरह नहीं यूज़ करती। तो देखिए जी उसके बाद हमने ये सेट कर दिया है। मैं सुपर 50 पे इसको सेट करती हूँ, 50 मिनट का साइकिल लगा दिया है मैंने। उसके बाद देखिए जी हमारा साइकिल है जो पूरा हो चुका है। अब भी इसको करते हैं ओपन।
तो चलिए जी, मैं आपको अभी बर्तन दिखाती हूँ कि हमारे Aluminium के बर्तन है जो इसमें क्लीन होते हैं या फिर नहीं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरह से पतीला जो हमारा है चमक रहा है। तो इसका मतलब है जी हम इसमें Aluminium के बर्तन डाल सकते हैं, अच्छे से वॉश होते हैं Aluminium के बर्तन। और जिन लोगों का ये क्वेश्चन था, I hope उनका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। तो देखिए जी, मैं आपको सब बर्तन इधर दिखा रही हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी हेल्पफुल लगे ना तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना जी। तो देखिए जी, अभी मैं आपको ये दिखाती हूँ। देखिए ये हमारी जो बकेट थी, ये इसका सरफेस है जो डीप था, तो इसलिए इसमें पानी जमा हो गया है, क्योंकि ये मैंने पहले भी एक दो वीडियो में आपको बताया है कि ऐसे बर्तन हमको इसमें नहीं डालने चाहिए, जैसे मिक्सर के जार वगैरह रहते हैं वो इसमें हम क्लीन नहीं कर सकते। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.